Hey guys, welcome to my channel. तो आज मैं आपके सामने लेकर आई हूँ एक इंटरेस्टिंग सी वीडियो। I hope so कि आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहने वाली है ये वीडियो। वो कैसे, तो जैसे कि मैं बताने वाली हूँ आपको इस वीडियो में कुछ टिप्स ट्रिक्स जो कि हेयर स्टाइलिंग के ऊपर है, यानी कि बालों को कॉम कैसे करें, टेंगल्स कैसे रिमूव करें, और एक दो हेयर स्टाइल भी बताऊंगी। हेयर स्टाइल के अंदर ही आपको ये टिप्स एंड ट्रिक्स बताऊंगी, तो आपके लिए हेल्पफुल होने वाली है ना ये वीडियो। तो इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा, कमेंट करिएगा और आगे फ्रेंड्स फैमिली ग्रुप में जितना भी शेयर कर सकते हो भर भर के शेयर कर दो, क्योंकि ये आपके साथ साथ आपके फ्रेंड फैमिली के लिए भी हेल्पफुल होनी चाहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पर अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, बेल आइकन को प्रेस कीजिए और न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन जल्दी मिलेगी आपको इससे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। तो फर्स्ट मैं आपको बताऊंगी कि आपको कुछ टिप्स, मतलब दो तीन हेयर स्टाइल बताने वाली हूँ जो आप अपने रेगुलर लाइफ में यूज़ कर सकते हैं। बाहर जा रहे हैं, कॉलेज जा रहे हैं, ऑफिस जा रहे हैं, school जा रहे हैं ना, इवन कि उसमें भी आप इसे अप्लाई कर सकते हैं, मतलब यूज़ कर सकते हैं इस हेयर स्टाइल को। काफ़ी बेनिफिट रहने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहले अपने बालों को ना अच्छे से कॉम करें। फर्स्ट पॉइंट जो आता है कि जब भी आप अपना कोई भी हेयर स्टाइल बनाने जा रहे हो उससे पहले अपने बालों को अच्छे से कॉम कर लें। और कॉम के लिए मैं आपको सजेस्ट करूँगी ये जो टेल कॉम होता है इस टाइप का, जिसके पीछे टेल लगी होती है, गर्ल्स को या तो ये वाला कॉम यूज़ करना चाहिए इस टाइप का कॉम, या फिर आपको यूज़ करना चाहिए ब्रश कॉम।
या फिर आपको यूज़
जो ब्रश होते हैं उस टाइप के कॉम आपको जो है यूज़ करना चाहिए। इससे क्या होगा, आपके बालों को बहुत हद तक झड़ने से, गिरने से बचाएगा। तो मैं यहाँ पे टेल कॉम यूज़ कर रही हूँ। तो अपने बालों को अच्छे से जो है टैंगल फ्री कर लीजिए बिल्कुल, तभी आप कोई हेयर स्टाइल पे पहुँचिए। नेक्स्ट स्टेप आप तभी लीजिए जब बाल बहुत ज़्यादा टैंगल फ्री हो, अच्छे से कॉम हो सके। ये ना हो कि आप कॉम कर रहे हैं इतना गुस्से में और टैंगल्स पड़े हुए हैं तो आप उसे खींच खींच के ठीक कर रहे हैं और आपके बाल वैसे ही टूट जाएंगे। तो वो चीज़ ना करें। कॉम को बहुत अच्छे से ये वाले कॉम से अच्छे से जो है अपने बालों को टैंगल फ्री करें। इनकेस अगर बहुत ज़्यादा टैंगल रहते हैं तो मैं आपको एक टिप बताती हूँ जो आप टैंगल रिमूव कर सकते हैं। जैसे कि टैंगल है आपके बालों में, तो जब भी आप ये वाला कॉम यूज़ करते हैं तो इसे इस तरीके से कॉम करें, ठीक है। कहीं पे गांठें रह जाती है, यानी कि टैंगल रह जाते हैं, तो ये वाला जो पॉइंट होता है इससे आपको पकड़ के ऐसे ऐसे करना है। बस एक दो बारी ऐसे ऐसे करोगे तो यानी कि मैं आपको दिखा देती हूँ, इसे ऊपर की तरफ से निकालोगे ये ऐसे, तो जो है आपके बाल बहुत अच्छे से टैंगल फ्री हो जाएंगे, टूटेंगे भी नहीं। बहुत जल्दी जो गिट्ठें होती हैं वो ईजिली खुल जाती हैं। तो इस तरीके से आप पकड़ के, जैसे अभी मैंने बहुत अच्छे से कॉम किया इसलिए टैंगल नहीं है, तो इसका आप ऐसे ऐसे एक दो मतलब ऐसे ऐसे करेंगे ना तो टैंगल्स जो है आपके अच्छे से रिमूव हो जाएंगे, तो अच्छे से जो है रिमूव हो जाएंगे। तो ये चीज़ आप ध्यान रखें, इससे आपके बाल बिल्कुल नहीं टूटेंगे और आपको आसानी भी रहेगी, आपके बालों को खींचातानी भी नहीं होगी। ठीक है, तो अभी हम फर्स्ट बताते हैं एक पोनी बनाना बहुत ही ईजी तरीके से। तो चलिए, अगर आपके बाल बहुत हल्के हैं, आपको वॉल्यूम चाहिए अपने बालों में, तो कैसे उसको वॉल्यूम क्रिएट करेंगे वो मैं आज आपको दिखाऊंगी। क्योंकि मेरे को भी जब मैं पोनी बनाती हूँ तो मुझे हाई पोनी बनाना बहुत पसंद है, जो हाई पोनी हो और वॉल्यूम लगे अच्छा खासा। जो जब वॉल्यूम अच्छा होगा तभी हमारी पोनी बहुत अच्छे से जो है नीट एंड क्लीन दिखती है और बहुत ही अच्छा सा जो है देखने में भी बहुत प्यारा लगता है। तो वॉल्यूम और हाई बनाने के लिए कैसे करेंगे ये आप आगे वॉच कीजिए। मैं पहले भी बता चुकी एक वीडियो में, शायद वो बहुत पुराना वीडियो अभी तक वो नहीं दिखेगा आपको या शायद दिख भी जाएगा। जब भी आप पोनी बनाते हैं ना तो ऐसे नहीं बनाना चाहिए। इससे क्या होता है ना कि शेप, जो फेस की शेप होती है वो थोड़ी सी ऐसे हो जाती है। आपको पकड़ के ऊपर की तरफ लेना, यानी कि आपकी शेप जो है ऐसे लेना है आपको पोनी। इस तरीके से जो है आपको पोनी बनाने से शेप बहुत अच्छी आती है। लेकिन अगर आप इसे इस तरीके से करेंगे तो आप देख सकते हैं फेस स्ट्रक्चर कैसा आ रहा है। ठीक है, और अगर यही चीज़ मैं अगर इस तरीके से पकड़ के इसको इधर लेके जाऊंगी तो आप फेस शेप देख सकते हैं, डिफरेंस दिख रहा होगा आपको, क्योंकि हमेशा पोनी आपको ऊपर की तरफ बनानी होती है। तो अभी हम पोनी बनाते हैं पहले हल्के हाथ से आपको कॉम करना है और जो ये बाल है ना ऊपर से पकड़ने की बजाय इसे आप नीचे से पकड़ें इस तरीके से, और इसे हल्का सा पुश करें। आप देख रहे हैं वॉल्यूम कितना आगे है, मतलब आगे भी और बैक पे भी। ठीक है, अब इसको ऐसे ही रहने दें और रबर बैंड से इसे सिक्योर कर लें।
नीचे से हमें, ऊपर से नहीं, नीचे से हमें ऐसे करना है, ठीक है। ये आप देख सकते हैं। अब आपको क्या करना है वॉल्यूम के लिए, ये आगे ऐसे आपको ऐसे रखना है, शेप बहुत अच्छी आती है। ऐसे रखेंगे तो ये गिर जा रहा है, लेकिन अगर आपको इसे ऐसे रखना है तो बहुत अच्छी शेप आएगी और पोनी भी बहुत अच्छी लगेगी। उसके लिए क्या करना है आपको मैं बताती हूँ। इस तरह की दो बॉबी पिन ले लीजिए। बॉबी पिन बोलते हैं जो इस टाइप से होती है, जो आप नॉर्मली जनरली यूज़ करते हो पिन्स, इसे हम बोलते हैं बॉबी पिन। तो इसको क्या करना है आपको, इधर जो है ना ऊपर से इसको अंदर की तरफ, ऊपर से नीचे की तरफ रखना है। ऐसे ही आपको दूसरा भी करना है। ये देखिए, तो इस तरीके से जो है आप कॉम कर सकते हैं, वॉल्यूम बहुत अच्छा आएगा और पीछे से बहुत अच्छी शेप आने वाली है। इस तरीके से आप करें। और अगर आपको थोड़ा सा वो चाहिए, मैसी सा लुक चाहिए, तो इसको उंगलियों को ऐसे थोड़ा सा गैप देकर हल्का सा ऐसे कर लीजिए। अब एक इसी में मैं आपको बताऊंगी, अगर आपको इसमें भी और वॉल्यूम चाहिए तो आपको क्या करना है, अपने बालों को दो पार्ट्स में डिवाइड कर लेना है और कोई भी कल्चर ब्लैक लगाएं ज़्यादा बेस्ट है। मेरे पास ये ब्लैक नहीं है तो मैं आपको एक डेमो के लिए बता रही हूँ। इस तरीके का छोटा क्लचर आप लें, इस तरीके से जो है आप रख सकते हैं। काफ़ी अच्छा वॉल्यूम आ जाता है और बहुत अच्छा लुक लगता है पीछे से देखने में, ठीक है। अगर आपको बहुत ज़्यादा वॉल्यूम चाहिए है और आप थोड़ा सा ऊपर बनाना चाहते हैं तो इस तरीके के आप ट्रिक्स जो है अप्लाई कर सकते हैं।
बताऊंगी
बन बनाना, अगर आप चाहते हैं, मेरे को ना गर्मियों में बहुत ज़्यादा बन बनाना पसंद है कि मैं कोई भी ड्रेस, सूट पहनूँ, वेस्टर्न पहनूँ, साड़ी पहनूँ, कुछ भी ड्रेस में अगर पहन रही हूँ तो मैं एक बन क्रिएट करूँ जो मेरे हर ड्रेस पे जाए भी, क्योंकि गर्मियों में बाल खुले रखना, पोनी रखना भी इरिटेटिंग करता है कभी कभार, क्योंकि गर्मियों में ना बहुत ज़्यादा ह्यूमिडिटी रहती है और वो हमें बहुत ज़्यादा परेशान करती है। तो आपको क्या करना है, मैं अभी इसी में ही आपको बता रही हूँ। जो मैंने हेयर स्टाइल बनाया हुआ है उसी को आपको पकड़ के इस तरीके से आपको टर्न करते हुए यहाँ लाना है और ये जो पॉइंट है यहाँ पे एक सिक्योर कर लेना है किसी भी चीज़ से। मैं यहाँ पे एक टिकटॉक पिन या फिर बॉबी पिन से जो है सिक्योर कर लेती हूँ और इसके बाद थोड़ा सा इसको मैं इस तरीके से पुश करूँगी, हल्के हाथ से पुश करना है, हल्के हल्के हाथ से इसको ओपन करना है, यानी कि जो ये चीज़ है इसे आपको इस तरीके से हल्का सा घुमाते हुए ओपन करना है। तो ये आपका बन गया बन। वॉल्यूम भी बहुत अच्छा आ गया। वॉल्यूम अच्छा क्यों आ गया? क्योंकि मैंने इसमें क्लचर अप्लाई किया हुआ है, मतलब ऐड किया हुआ है। ये देखिए, आप चाहें थोड़ा सा ऊपर बना सकते हैं। तो ये काफ़ी अच्छा लगता है। आप इसे जीन्स में कैरी कर सकते हैं, आप इसे सूट पे भी कैरी कर सकते हैं, आप इसे साड़ी पे भी कैरी कर सकते हैं। तो काफ़ी अच्छा लुक देगा ये आपको। इस तरीके से आप बना सकते हैं। मेरा फेवरेट बन है ये, थोड़ा मैसी सा भी आ गया और डेली रूटीन में इस तरीके के हेयर स्टाइल को फॉलो कर सकते हैं। तो I hope so आपको ये हेयर स्टाइल पसंद आए होंगे और ये टिप्स एंड ट्रिक्स पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो लाइक कमेंट एंड शेयर जरूर कीजिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।